हेलो गाइस, आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए ये सुंदर सा डिज़ाइन। ये दो कलर में मैं डिज़ाइन बनाई हूँ। तो ये चार चार फंदों का मेरा डिज़ाइन है। तीन फंदे ये बीच में है और एक फंदा ये वाला है, ब्लैक वाला है। ये हमारी सीधी साइड है और बहुत सुंदर सा और आसान से बताने वाली हूँ मैं आपको ये डिज़ाइन। तो चलिए डिज़ाइन को शुरू करते हैं। तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। देखिए सीधी साइड से कलर लगा रहे हैं हम अपना, तो सीधी साइड से हम इस तरह से बुन लेंगे। एक फंदा इसको ऐसे उतार लेंगे, ये फंदे हम इस तरह से बुनेंगे। एक फंदा सीधा बुन लिया हमने और तीन फंदे सिलाई में उतार लेंगे अपने। फिर से एक फंदा बुन लेंगे, ये तीन फंदे उतार लेंगे। चौथे फंदे को हम बुन लेंगे इस तरह से। और तीन फंदों को इनको हमें ऐसे ही उतारना है और चौथे फंदे को बुनना है। ये सीधी साइड से हम कलर लगा रहे हैं अपना। और ये हमारी उल्टी साइड है। अब हम क्या करेंगे इसको, देखिए इस तरह से इसको बुन लेंगे हम। जो ब्लैक कलर का हमारा एक फंदा है इसको बुनेंगे, जो इधर से बुने और धागा पीछे लेके जाएंगे और इनको सिलाई में उतार लेंगे इस तरह से इन तीन फंदों को। फिर धागा आगे लाएंगे और इसको बुन लेंगे उल्टा, फिर धागा पीछे करेंगे। इन तीन फंदों को हमें ऐसे ही उतारना है बिना बुना और धागा हमें आगे घुमाना है इस तरह से। धागा इस तरह से ले जाएंगे अपना पीछे और फंदे इस सिलाई में डाल लेंगे और ये फिर इसको आगे लेके आएंगे इस तरह से। देखिए फिर आगे से, आगे वाली साइड से इस तरह से लाएंगे इसको और फिर हम इसको बुन लेंगे। फिर से धागा पीछे करेंगे और ये तीन फंदे हम इसी तरह से उतार लेंगे और इस फंदे को अपने बुन लेंगे उल्टा। सभी फंदों को हमें इस तरह से करना है अपने। फिर से धागा पीछे करेंगे, फिर धागा आगे लाएंगे और ये उल्टा फंदा बुन लेंगे इस तरह से। इसको उतार लेंगे हम। अब ये हमारी सीधी साइड है तो हम इसको ऐसे ही छोड़ देंगे, ब्लैक वाले से नहीं बुनेंगे अब, और ऑरेंज कलर से बुनेंगे। मतलब हमारा ये जो कलर है इसी से बुनेंगे।
सीधा सीधा बुन लेंगे सभी फंदों को। ये सीधी साइड से बुन रहे हैं, इस तरह से सीधा सीधा बुन लेंगे अब अपनी सीधी साइड से। जो हमने बिना बुना बुना है ये फंदा ब्लैक वाला, इसको भी बुन लेंगे। सभी फंदों को बुन लेंगे हम इस तरह से। तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लास्ट तक देखें, लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है। इस तरह से बुन लेंगे। अब उल्टी साइड से भी हम उल्टा उल्टा इसी तरह से बुन लेंगे इसको। उल्टा और सीधा हमें इसी तरह से बुनते हुए जाना है। ये बहुत सुंदर डिज़ाइन है, आप जैकेट में डालें, बच्चों के लिए डालें या लेडीज़ कार्डिगन में डालें, बच्चों के टॉप बनाएं, जैकेट बनाएं, बहुत सुंदर लगती है। ये उल्टी साइड भी हमारी कंप्लीट हो गई है। अभी हम दो रो और कंप्लीट करनी है, एक सीधी इधर से और एक उल्टी। अब हमें यहाँ डिज़ाइन बनाना है, तो डिज़ाइन हम इस तरह से बनाएंगे। दो फंदे से हम ऐसी बुन लेंगे, ये ले लेंगे सिलाई में इस तरह से। अब हमें ये हमारा ये जो फंदा है पहला फंदा, यहाँ हम ये ब्लैक कलर लगाए हैं, तो इस फंदे को छोड़ के इस पे डिज़ाइन बनाना है। इन तीन फंदों को हम इस तरह से लेंगे। अब हम क्या करेंगे, ये अपना ब्लैक कलर का धागा लेना है जो हमारे नीचे के फंदे हैं। अब हम इस इसको इस तरह से बुन लेंगे। ये फंदा नीचे से उठाएंगे और इसके साथ बुन लेंगे इस तरह से। फिर से हम ऐसी करेंगे। ये वाला जो भी पहले हम यहाँ इस वाले फंदे में बनाए थे ये वाला डिज़ाइन, इस बार हम इस वाले में बनेगा ये। एक फंदा छोड़ के, एक आगे का रहेगा और एक पीछे का। तीन फंदे हम इस तरह से लेंगे सिलाई में।
इस तरह से ले लेंगे। और ये जो आगे वाले फंदे हैं दो डिजाइन से इससे आगे वाला फंदा है, इसको इस तरह से लेंगे और इसके साथ बुन लेंगे, सीधा सा सीधा बुन लेंगे इसको। फिर से हम ऐसे ही करेंगे, ये तीन फंदे लेंगे, इस तरह से उठाएंगे फंदे को, इस तरह से बुन लेंगे। इस तरह से बुनेंगे हम। देखिए तीन फंदे लेंगे सिलाई में, इस तरह से निकाल लेंगे अपने ये, और इस फंदे को इस तरह से बुन लेंगे। फिर से हम तीन फंदे लेंगे और ये इसके साथ ये नीचे से उठा के और इसके साथ बुन लेंगे। बहुत आसान डिज़ाइन है ये और बहुत सुंदर लगता है। देखिए इस तरह से ये ले लेंगे फिर से फंदे, और ये बीच वाले जो फंदे हैं इसके इसके साथ हम बुन लेंगे इस तरह से। फिर से इन दोनों फंदों को हम इस तरह से ले लेंगे। देखिए इस तरह से ये हमारा डिज़ाइन आएगा। अभी इसकी डिज़ाइन की शुरुआत है। अब फिर से हम ऐसे ही करेंगे इसको, दो फंदे इस तरह से ले लेंगे अपनी सिलाई में इसको, और फिर धागा आगे करेंगे ये, इसको बुन लेंगे हम, और फिर धागा आगे करेंगे, इन तीन फंदों को इस तरह से लेंगे सिलाई में और आगे से घुमाएंगे इस तरह से, जैसे हमने पहले नीचे से लिया था यहाँ से, इसी तरह से हमें इस तरह से लाना है। और ये ब्लैक वाला जो फंदा है, ये अकेला फंदा है जो बुने हैं हम, इसको बुनना है। फिर से धागा आगे करेंगे, तीन फंदों को इस तरह से लेंगे सिलाई में और इस फंदों को बुन लेंगे उल्टा। ये उल्टी साइड से बुन रहे हैं हम, उल्टा बुन लेंगे, धागा फिर से घुमाएंगे, फंदे अपनी सिलाई में लेंगे और फिर से बुन लेंगे इसको, इस तरह से बुन लेंगे हम। धागा पीछे करेंगे और इसको इन तीन फंदों को हम इस वाली सिलाई में उतार लेंगे इस तरह से। फिर धागा हम अपनी तरफ करेंगे और ये बुन लेंगे सीधा, फिर से धागा पीछे करेंगे और ये तीनों फंदों को हम इस तरह से लेंगे और धागा इस तरह से लाएंगे, फिर से बुन लेंगे इसको, फिर पीछे करेंगे धागा और इन फंदों को हम अपने ले लेंगे, इसको इस तरह से लाएंगे। अब इसको हम यहीं छोड़ देंगे और इस वाले कलर से हमें बुनना है।
सीधा सीधा बुनेंगे अब, इसको छोड़ देंगे हम यहीं और इस धागे से बुनना है हमें। सभी फंदे बुन लेंगे इस तरह से हम अपने। सभी फंदों को सीधा सीधा बुनेंगे। ये सीधी साइड से बुन रहे हैं हम, तो सीधा सीधा बुनेंगे। उल्टी साइड पे आएंगे तो उल्टा उल्टा बुनेंगे। ये उल्टी साइड है तो उल्टी साइड से भी हम एक ही इसी कलर से बुनते जाएंगे। ये उल्टी रो हमारी कंप्लीट हो गई है। तो ये हमारी दो रो कंप्लीट हो गई है, एक उल्टी और एक सीधी। इसके बाद तो हमें दो रो और इसी तरह से कंप्लीट करनी है, उल्टी और सीधी। देखिए ये हमारी चार रो कंप्लीट हो गई है। अब फिर से हम ये डिज़ाइन डालेंगे। जो हम ये यो वाला धागा जो नीचे छोड़ दिए थे इसको हम सेट करेंगे। तो पहले हमारा डिज़ाइन ये यहाँ बना था, इस बार यहाँ बना है, अब के हम इधर बनेगा। ये बीच वाला फंदे पे यहाँ पे छोड़ देंगे इसको, ये बीच वाला डिज़ाइन का फंदा है तो इस बार हम इसको बनाएंगे। देखिए इस तरह से इसको ऐसी ले लेंगे और इस फंदे को हम इस तरह से लेंगे, नीचे से उठाएंगे, अपने इस धागे से बुन लेंगे इस तरह से। फिर इनको तीनों को इस तरह से लेंगे, तीन फंदे इस सिलाई में डाल लेंगे हम, इसको फिर नीचे से लेंगे और इस तरह से बुन लेंगे।
तीन फंदों को ले लेंगे सिलाई में और ये फंदा नीचे से उठाएँगे इस इस तरह से और इसके साथ लेके इसको बुन लेंगे इस तरह से। इन तीन फंदों को बिना बुने लेना है। ऐसी सिलाई में इसमें इधर से ले लेंगे, फिर से इसी तरह से करेंगे। ये आगे वाले, ये दो, ये फंदा छोड़ के ये डिज़ाइन वाला फंदा है तो हम ये फंदा छोड़ के ये दो फंदों पे लेंगे, इस पे एक फंदा छोड़ देंगे और आगे वाले फंदे पे इस पे इस तरह से उठाएँगे इसको और इसके साथ बुन लेंगे। इस तरह से हमारा ये डिज़ाइन आएगा। फिर से तीन फंदे सिलाई में ले लेंगे और इस फंदे को बुन लेंगे इस तरह से। बस हमें बार बार यही रिपीट करना है। जितना बड़ा हमें अपना स्वेटर बनाना है, कार्डिगन बनाना है या बच्चे के लिए बनाना है, इसी तरह से हमें करना है ये। इस तरह से ही ये बुनते जाएंगे हम अपना डिज़ाइन। ये हमारा लास्ट का फंदा है। देखिए इस तरह से ये डिज़ाइन आएगा। हम उल्ट सीधी साइड से हम इसको लगाएंगे, उल्टी साइड से लगाएंगे इसको और सीधी साइड से हमें ये अपना डिज़ाइन कंप्लीट करना है। अब उल्टी साइड से हम इस तरह से करेंगे, सीधी साइड से हमारा डिज़ाइन कंप्लीट हो जाएगा और जब हमारी उल्टी साइड आएगी तो डिज़ाइन बनाने के बाद तो हम इस तरह से बुन लेंगे उसको। इसको बुनेंगे, फंदा जो बुना है हमने, फिर धागा पीछे करेंगे और इन तीन फंदों को ले लेंगे इस तरह से। फिर से हम धागा आगे कर लेंगे और इसको यहीं छोड़ देंगे। ये शुरुआत में ही जैसे डिज़ाइन हमारा कंप्लीट होगा उसके बाद हमें ये करना है। धागा फिर पीछे करेंगे और इस तरह से तीन फंदे ले लेंगे, फिर धागे आगे लाएंगे अपनी तरफ और इसको बुन लेंगे। फिर से हमें ऐसी करना है ये। तो हमें ये धागा, ये डिज़ाइन कंप्लीट होने के बाद इस तरह से छोड़ देना है और फिर चार रो अपनी कंप्लीट करनी है। उसके बाद ये देखिए इस तरह से डिज़ाइन आता बनता चला जाएगा इस तरह से। जितना बड़ा भी हमें बनाना है फिर हमारा ये डिज़ाइन कुछ ऐसा लुक देगा। तो बस इस वीडियो में इतना ही। प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Bye bye.